मान लो छोटी बहू मेरी दो तीन दिन के लिए आई हुई है घर पे, ठीक है? तो उसे घुमाऊं फिराऊं ना मतलब वो कभी वृंदावन नहीं गई तो उसे दर्शन कराना या एक दो दिन उसके साथ में हम रहे हैं मिलके तो क्या परेशानी है? मैं बड़ी बहू के साथ नहीं रही या बड़ी बहू मेरी दुश्मन है? आज भी मेरी बड़ी बहू बड़ी बहू है, ठीक है? और।
हे एवरीवन, आप सबको स्वागत है Aditya and Ajay blog channel पे। दोस्तों, थंबनेल और टाइटल देख के आप समझ गए होंगे कि हम किसके बारे में बात करने वाली हूँ। दोस्तों, आजकल जो है नीतू बिष्ट की जो सासू माँ है बहुत ज़्यादा ही सुर्खियों में है अपनी परिवार को लेकर, और इनके ऊपर बहुत सारे वीडियो भी बन रही है, बहुत सारे टीआरपी भी ले रहे हैं और गलत सलत अफवाह भी फैला रहे हैं। तो यहाँ पे नीतू बिष्ट की जो सास हैं, भामू माँ जो है, अपनी बारे में बातें किया कि जो मैंने बोला है छोटी बहू को सैंडी के बारे में, आपको मैं बता दूं, बहुत सारे लोग जो है ना कंफ्यूज होते हैं कि सैंडी कौन है। तो सैंडी जो है नीतू बिष्ट की देवरानी होने वाली है, यानी भामू माँ की छोटी बहू। तो अभी शादी नहीं हुई है, सिर्फ सगाई हुई है, ठीक है। तो यहाँ पे नीतू बिष्ट की जो देवरानी है, यानी भामू माँ की जो छोटी बहू है, अभी ससुराल में ही है, अभी शादी नहीं हुई है, मगर ससुराल जो है घूमने के लिए आई है, तो दो तीन दिन के लिए आई है। तो सासू माँ ने बोली है, भामू माँ ने बोली कि दो तीन दिन के लिए आई है सैंडी, तो क्या मेरा फ़र्ज़ नहीं है कि उसको इधर उधर घुमाऊँ, इधर उधर के मतलब चीज़ें दिखाएँ। तो इसलिए जब हम दिखा रहे हैं तो लोगों को आँखों में जलन हो रही है, लोगों को आँखों में चुभन हो रही है। मैं क्या, जो नीतू है, नीतू हमारी बड़ी बहू ही है और लखन जो है हमारा बेटा ही रहेगा। आप सबको कुछ बोलने से ऐसा कुछ होने वाला नहीं है। अपने घर के बारे में देखो। नीतू बिष्ट की जो सास हैं, लोगों को ज़ोरदार तमाचा दिया है और जिस हिसाब से अभी जो एक हफ्ते दस दिन से जो सुर्खियां बटोर रही हैं नीतू बिष्ट की जो फैमिली, रावत फैमिली, ये बहुत ज़्यादा ही चर्चा में है। और इसलिए चर्चा में है, यहाँ पे मैं आपको बता दूँ कि दो मतलब एक हफ्ता पहले, दस दिन पहले जो है अपनी छोटी बहू सैंडी के बारे में बहुत ही मतलब चढ़ा बढ़ा के बातें बोल रही थी भामू माँ कि छोटी बहू जो है बहुत ही मतलब लक्ष्मी है, बहुत ही भाग्यशाली है। हमारी छोटी बहू के घर में कदम पड़ते ही हमारे परिवार वाले में बहुत अच्छे अच्छे होने लगे हैं, काम भी मिलने लगा है। मगर यहाँ पे बड़ी बहू को, बड़ी बहू का तो नाम तो नहीं लिया, मगर निशाना जो है इसी तरीके से साधा। प्लस मैंने कई वीडियो भामू माँ का देखा है, प्लस नीतू बिष्ट की लग, मतलब नीतू बिष्ट का भी वीडियो मैंने देखा है, मतलब इनकी पूरी फैमिली का मैंने वीडियो देखा है। दो तीन दिन से देखने के बाद मैं आप सबके सामने ये वीडियो में ला रही हूँ कि यहाँ पे जो नीतू है, नीतू जब से शादी हुई है नीतू को आ, मतलब अल, अलग रहने लगी है, अपनी सास से अलग रहती हैं। और नीतू जो है सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर हैं, बहुत सारे इनको काम होता है, बहुत सारे इंस्टाग्राम हो गया, फिर मतलब बहुत सारे चीज़ों पे, बहुत सारे वेबसाइट पे वो काम करती हैं, तो बिजी इनका लाइफ होता है। मगर एक भामू माँ ने बोला कि एक सास होने के नाते आप सोचिए कि कोई भी माँ जो है अपने बेटे का शादी करता है तो ये सोच के नहीं करता है कि बहू आते ही हमसे अलग रहने लगे। हर सास की ये उम्मीद होती है, दिलों में एक खुशी होता है कि बहू आ रही है, बहू के साथ हम टाइम लग स्पेंड करेंगे, बहू हमारी सेवा करेगी, थोड़ी देख रेख करेगी, आपस में मिलजुल के मस्ती करेंगे। हर सास की एक ख्वाहिश होती है। मगर यहाँ पे नीतू जो है मतलब शादी होते ही अलग रहने लगी हैं, अपनी सास के घर में नहीं रहती हैं। तो ये तो गुस्सा जो है एक ज़ाहिर सी बात है, जो लोग ज़्यादा टाइम स्पेंड करेंगे वही सास ससुर के ज़्यादा करीब रहेंगे, और जो टाइम ही नहीं स्पेंड करेंगे, अपने सास ससुर के प्रति टाइम ही नहीं देंगे, तो कैसे किस तरीके से इनके करीब रहेंगे। आप खुद सोचिए, एक सास होने के नाते सोचिए या एक माँ होने के नाते सोचिए, लड़का का माँ हो या लड़की की माँ हो, मतलब माँ तो माँ होती है ना। मतलब कोई भी माँ अपने बच्चे को कितना शिद्दत से, कितना मेहनत से पढ़ाना लिखाना और जवान करके मतलब इस मुकाम पे लाना, फिर शादी करना। और कोई भी माँ नहीं चाहेगी कि हमारे बेटे का शादी हुआ और बहू जो है हमारे बेटे को लेके अलग रहने लगे, कोई भी माँ नहीं चाहेगी। मगर यहाँ पे क्या होता है कि नीतू के शादी होते ही नीतू जो है लखन को लेकर अलग रहने लगती है। तो कोई भी माँ ये बर्दाश्त कैसे कर पाएगी। प्लस छोटी बहू जो है, छोटी बहू की सगाई हुई है, प्लस ज़्यादा से ज़्यादा टाइम स्पेंड कर रही है, तो लोगों को लग रहा है। और ये ये भी दो इनका जो पति है, नी, नीतू बिष्ट के जो सास सास ससुर हैं, दोनों ने मिलकर ये अपनी छोटी बहू को चढ़ा बढ़ाकर बहुत सारी बातें बोली बो, बोले हैं कि मेरी छोटी बहू जो है लक्ष्मी है, मेरी छोटी बहू के पैर पड़ते ही बहुत ही शुभ शुभ होने लगा है। प्लस यहाँ तक कि नी, नी, नीतू को भी सास ससुर जो है नीचा दिखाए हैं, छोटी बहू छोटी बहू के कारण सास ससुर नीचा दिखाए हैं। क्योंकि देखो किसी मतलब ये सारी बातें बोलना सही नहीं है कि मेरी छोटी बहू के प, इस घर में कदम पड़ते ही बहुत ही शुभ है और मेरी छोटी बहू का पैर बहुत ही शुभ है, इस तरीके की बातें करना और छोटी बहू को ज, जलस दिखाना मतलब सही नहीं है। हाँ मानते हैं कि आपको नीतू बिष्ट जो है आपको टाइम नहीं देती है, एक सास होने के नाते ठीक है, आप अपनी जगह ठीक हैं, मगर ये नीतू भी अपनी परिवार में बचपन से ही बहुत ज़्यादा तकलीफ़ें झेली हैं। आपको मैं बता दूं कि नीतू के जो पापा हैं, मात्र ग्यारह साल की जब नीतू थी तभी नीतू के पापा को देहांत हो गया था, डेथ हो गया था। तब से नीतू की माँ जो है मतलब नीतू को बहुत ही स्ट्रगल से, बहुत ही मतलब तकलीफ़ के साथ पढ़ाना लिखाना इस मुकाम पे पहुंचाया है। तो एक दो, दोनों अपने अपने जगह पे बिल्कुल सही हैं। नीतू ने अपनी घर में तकलीफ़ें देखी हैं और अब जो है खुशी का माहौल है, खुशी का समय है, तो इनकी सास जो है सोशल मीडिया को छोड़ने के लिए बोल रही हैं। जिससे जिसका घर संवर रहा है, आप खुद सोचिए, जिससे आपका घर चल रहा है वो काम तो आप कभी छोड़ नहीं सकते हैं ना। और नीतू जो है, नी, नीतू का दो बहन है, नीतू एक नीतू है और एक बहन का नाम पूनम है, ठीक है। तो दो दो बहनें हैं नीतू, और पिताजी ग्यारह साल की जब नीतू थी तभी डेथ हो गया हो गया था। और नीतू का पूरा पढ़ाई जो है दिल्ली में ही हुआ है, कॉलेज से लेके स्कूल तक सब कुछ दिल्ली में ही हुआ है इनका। और ये नी, नीतू बिष्ट जो है उत्तराखंड के रहने वाली है, जो कि देवभूमि के नाम से प्रसिद्ध है उत्तराखंड, वहाँ की बेटी है। और मगर हालांकि नीतू के सास जो है इतना कुछ बोल गई, मगर यहाँ पे नीतू जो है बिल्कुल एक शब्द तक नहीं बोला है। एक शॉर्ट वीडियो में अपनी रोते हुए अपनी माँ के बारे में बोला कि मैसेज किया, बोला नहीं, मैसेज में लिखा है कि कोई भी हो, अगर मेरी माँ के बारे में कोई भी उल्टा या गलत या कोई भी कुछ भी बोलेगा तो मैं सहन नहीं कर पाऊँगी, मुझसे सहन नहीं होगा। तो यहाँ पे नी, नीतू भी अपने बचपन में बहुत ज़्यादा तकलीफ़ें देखी है। इनके पिताजी का मात्र ग्यारह साल की थी तभी डेथ हो गया था। और जो जो जिसका पिताजी नहीं है उनसे पूछिए कि इनका बचपना किस तरीके से कटता है, कितना तकलीफ़ों के साथ होती है। तो नीतू भी अपनी जगह ठीक है, मगर यहाँ पे भामू माँ भी अपनी जगह ठीक है। मगर यहाँ पे थोड़ी सी मुझे गलती लगा, भामू माँ जो है छोटी बहू को बहुत चढ़ा बढ़ाकर जो इस तरीके से बड़ाई कर रही थी, शुभ और अशुभ के बारे में बातें कर रही थी और सीधे अपनी बड़ी बहू को नीचा दिखाने की कोशिश कर रही थी, जो कि कोई भी सास को इस तरीके से करना नहीं चाहिए। ठीक है, आप खुद सोचिए कि कोई भी लड़की जो है इतना तकलीफ़ बचपन में देखी हो और इसे अब सुख सुविधा का आ, मतलब इतना मेहनत करके अब इसको सुख सुविधा मिल रही है तो वो चीज़ें कैसे छोड़ सकती है। तो दोनों जो है ना, सास भी अपनी जगह ठीक है और नीतू भी अपनी जगह ठीक है। नीतू को अपनी माँ को भी देखना होता है, क्योंकि नीतू के पिताजी नहीं है और नीतू अपनी माँ को भी देखती हैं, पूरा खर्चा भेजती हैं, सब कुछ भेजती हैं, तो नीतू तो काम बिल्कुल छोड़ नहीं सकती हैं। मगर ये नीतू की जो सास है, भामू माँ जो है, वो अपनी जगह ठीक है। तो जो लोगों, जो सोशल मीडिया पे इन मतलब भामू माँ को लेकर चढ़ा बढ़ा के जो बातें बोल रही हैं कि सैंडी कैंडी बहुत ही मतलब मीठा मीठा बोल रही है, अपनी माँ से तो कभी बोला नहीं और अपनी सास से चापलूसी कर रही है, इस तरीके से बढ़ा चढ़ा के बातें कर रही है। तो लोग इस तरीके से अफवाह फैला रहे हैं। कुछ रियल भी है, कुछ चढ़ा बढ़ा के भी बोलते हैं। पता ही है सोशल मीडिया है, किसका किसका मुंह बंद कर सकते हैं। अगर आप खुद सामने आके अपनी घर की बुराई करते हो तो लो, लोग तो सिर्फ बहाना खोजेंगे कि किसके घर में क्या हो रहा है, क्या खटक रहा है। ये तो एक बात के चार बात बोलेंगे। तो भामू माँ, आपको भी सतर्क होना पड़ेगा कि ये इस तरीके की सोशल मीडिया पे बातें नहीं लाना चाहिए। अगर आपको इतना ही बड़ाई करनी थी आपकी छोटी बहू की तो आप घर में ही बड़ाई कर लेते और सोशल मीडिया पे ये सब बातें करने की क्या ज़रूरत थी। सो गाइस, मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching. अपना ओपिनियन हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिएगा। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, thank.